Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई आज मैं आ चुका हूं आपके सामने दोबारा एक नई कॉलेज का रिव्यू लेकर। तो भाई आज मैं रिव्यू करने वाला हूं tula's Institute dehradun का, ठीक है भाई। ये एक कॉलेज देहरादून में सिचुएटेड है और 22 एकड़ का इसका कैंपस है, ठीक है। और इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में प्लेसमेंट आपको अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। कितनी कंपनी आई और कितना कितना हर एक कंपनी ने कितना कितना पैकेज दिया, सब कुछ मैं आपको इसमें डिटेल में बता देने वाला हूँ, ठीक है। साथ में फ़ीस कितनी है, ठीक है। तो आपको सब कुछ जानने के लिए इस कॉलेज के बारे में सब कुछ मिल जाएगा जानने के लिए, ठीक है भाई, इसी वीडियो के अंदर। तो भाई वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, एक आपके लिए अच्छी एक नए कॉलेज के बारे में जानने को मिलेगा और साथ में उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन जानने को मिलेगी, ठीक है भाई। और जिनका जेई का पेपर अच्छा नहीं गया है और जो देहरादून साइड से रहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा कॉलेज होने वाला है ये, ठीक है। साथ में बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड भी इसमें आप यूज़ कर सकते हैं, तो फिर बिहार से जो स्टूडेंट बिलोंग करते हैं उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, ठीक है भाई। तो भाई अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई अब इस कॉलेज की फ़ीस की बात कर लेते हैं बीटेक के लिए, ठीक है। अगर आप लेटरल एंट्री चाहते हो इस कॉलेज में, ठीक है, तो आपकी जो फर्स्ट ईयर की फ़ीस होगी वो, वो होगी एक लाख सा-, सात हज़ार रुपये, सेकेंड ईयर की एक लाख सात हज़ार और थर्ड ईयर की भी, ठीक है भाई। तो जो कि आपकी टोटल बैठेगी तीन साल की तीन लाख बाईस हज़ार, ये है लेटरल एंट्री में अगर आप सेकेंड ईयर से एंट्री लेना चाहते हो तो, जो कि भाई इंजीनियरिंग के हिसाब से बहुत ही कम फीस देखने को मिल रही है यहाँ पे, ठीक है। और अगर मैं आपको हॉस्टल्स की फ़ीस बताऊँ तो भाई हॉस्टल चार्ज है जो रेगुलर आपका नॉन एसी हॉस्टल है उसका 92,000 चार्ज है, ठीक है। साथ में अगर जो एसी के साथ आप हॉस्टल लेना चाहते हो तो उसका चार्ज हो जाएगा आपका एक लाख अट्ठासी हज़ार रुपये, ओ एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये, ठीक है। और ये चार्ज पूरे साल का है, ठीक है। 95,000 टोटल और एक लाख इकतीस हज़ार टोटल आपका चार्ज रह जाएगा, ठीक है, हॉस्टल का, ठीक है। और बाकी आप जो वन टाइम चार्जेस होते हैं कॉलेज के वो आप देख सकते हो, ठीक है। पाँच हज़ार रजिस्ट्रेशन फ़ी, यूनिफॉर्म चार्जेस होते हैं आपके दस हज़ार, ठीक है। यूनिफॉर्म पहननी होती है आपको इस कॉलेज के अंदर। साथ में जो सिक्योरिटी डिपॉजिट होते हैं पाँच हज़ार जो कि रिफंड, रिफंडेबल होते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे विदाउट लेटरल एंट्री अगर जो आपकी बीटेक है उसकी फ़ीस की बात करूँ, चार साल की जो आपकी बीटेक होती है तो उसके लिए भाई आपकी एक साल की फ़ीस पड़ेगी यहाँ पे एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये, जो इंजीनियरिंग कॉलेज के हिसाब से डिसेंट है, ठीक है भाई। तो चार साल की आपकी बीटेक हो रही होगी यहाँ पे पाँच लाख बयालीस हज़ार रुपये में, ठीक है। और अगर आपको हॉस्टल चाहिए तो हॉस्टल के लिए फ़ीस मैंने आपको बता दी है, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें आपकी सेम रहेंगी, ठीक है भाई। और अगर अ-, दूसरे कोर्सेज़ के लिए आप देखना चाहते हैं तो एक लाख दस हज़ार साल की फ़ीस रहेगी, ठीक है। जैसे, अ, ई सी हो गया आपका, मैकेनिकल हो गया, ट्रिपल ई हो गया, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग हो गई, इन सब के लिए एक लाख दस हज़ार आपकी एक साल की फ़ीस पड़ रही होगी, ठीक है। अगर आप एम टेक करना चाहते हैं तो एक नाइन्टी वन थाउजेंड यहाँ पे फी, फ़ीस होगी और सेकेंड ईयर की नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है भाई। और बाकी सब तो हॉस्टल चार्जेस बाकी सब सेम ही है। अगर आप इस कॉलेज से बीबीए करना चाहते हैं तो उसकी आपकी तीन साल की टोटल फीस रहेगी दो लाख दस हज़ार रुपये, ठीक है। और हॉस्टल चार्जेस वही सेम है सबके लिए, ठीक है। बाकी अगर बीसीए भी आप इस कॉलेज से कर सकते हैं तो उसकी भी टोटल फीस रहेगी दो लाख दस हज़ार रुपये, ठीक है भाई। और बाकी कोर्सेज आप बीकॉम ऑनर्स करना चाहते हैं तो टो-, टोटल फीस रहेगी आपकी एक लाख अस्सी अस्सी हज़ार, ठीक है।
और बाकी कोई और कोर्स जैसे बीए अगर आप करना चाहते हैं तो one lakh fifty nine thousand में आपकी टोटल Fees दो तीन साल की हो जाएगी, ठीक है भाई। बाकी और भी सारे कोर्सेज हैं यहाँ पे, बीएससी ऑनर्स, बाकी अगर और किसी की भी जाननी है ना आपको Fees तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं सब कुछ बता दूंगा। या फिर जो मैंने आपको कमेंट में एक गूगल फॉर्म दे रखा है उसको आप फिल कर सकते हो। आपको कोई भी अगर दिक्कत हो तो वो आपको कॉलेज वाले खुद से कांटेक्ट करके बता देंगे बिल्कुल फ्री में, ठीक है भाई। तो भाई अब हम आ चुके हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। आप यहाँ पे अब हम कोर्स देख लेते हैं। आप इंजीनियरिंग कर सकते हो, बीटेक कर सकते हो, एमबीए कर सकते हो और बैचलर इन जर्नलिज्म भी आप कर सकते हो, ठीक है। साथ में आप अगर बीटेक में देखें कि आप कौन-कौन सी ब्रांचेस में कर सकते हो, तो भाई आप सिविल में कर सकते हो, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में कर सकते हो, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में कर सकते हो विद जो आपकी A I M L, data science, cyber security, A R V R, सारी स्पेशलाइजेशन जो आपकी अच्छी होती हैं, फ्यूचरिस्टिक होती हैं, वो सारी स्पेशलाइजेशन यहाँ पे अवेलेबल है इस कॉलेज के अंदर कंप्यूटर साइंस में करने के लिए, ठीक है। साथ में आप इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग भी कर सकते हो, उसके साथ आप इंटरनेट ऑफ थिंग्स में आप अपनी स्पेशलाइजेशन कर सकते हो, ठीक है। आप ईसी में, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में और रोबोटिक्स में आप स्पेशलाइजेशन कर सकते हो बीटेक के अंदर, ठीक है भाई। साथ में आप एमटेक में भी इन सारी ब्रांचेस में कर सकते हो, थर्मल इंजीनियरिंग में भी कर सकते हो, ठीक है, पॉलीटेक्निक कर सकते हो यहाँ पे आप, और बाकी बीएससी इन एग्रीकल्चरल कर सकते हो, ठीक है, एमएससी कर सकते हो कंप्यूटर साइंस में, और एमसीए बीसीए भी आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है भाई। तो भाई अगर अब मैं आपको प्लेसमेंट बता दूं थोड़ी सी, ठीक है, डिटेल में बा-, आज बाद में मैं आपको प्लेसमेंट दोबारा बताऊंगा, पर अगर मैं अभी आपको बता दूं तो भाई जो इसका हाईएस्ट पैकेज था इस कॉलेज का इस साल वो गया था thirty six point five lakhs per annum का, ठीक है। और जो एवरेज पैकेज है इस कॉलेज का वो है five point six lakhs per annum, जो, जो कि एक डिसेंट है, ठीक है। और टोटल 750 प्लस कंपनीज आती है प्लेसमेंट और इंटर्नशिप के लिए इस कॉलेज के अंदर, ठीक है भाई। और जो कंपनीज यहाँ पे आप देख सकते हो, ओरेकल जो अच्छी एमएनसी है यहाँ पे, ठीक है, इंटर्नशिप के लिए जो सीमेंस आ गई आपकी, हीरो आ गई, ठीक है। और जो इनका कैंपस है जो कि मैंने आपको बताया था twenty five, twenty two acres का कैंपस है, ठीक है। आप यहाँ पे इनका कैंपस भी देख सकते हो। तो भाई ये पर्टिकुलर कंपनी वाइज यहाँ पे मैं आपको प्लेसमेंट दिखा देता हूँ, ठीक है। ये सारी कंपनीज है और ये नीचे इनके पैकेज भी दे रखे हैं इन्होंने कि थ्री एल पी ए का पैकेज दिया इन्होंने, और, और सी आर एम कंपनी ने वन पॉइंट एट लैक्स का पैकेज दिया, एलियंस ग्रुप ने वन पॉइंट एट लैक्स का पैकेज दिया। तो यहाँ पे आप सारे यहाँ पे इनकी वेबसाइट पे जाके पैकेजेस देख सकते हैं, ठीक है। ये 2.2 लाख का पैकेज, 2.6 लाख का पैकेज, तो भाई 4.7 लाख का पैकेज, तो और यहाँ पे देखो बाईजूस ने 10 लैक्स का पैकेज भी दिया है, ठीक है। ये सारे ऑन कैंपस हैं, ठीक है, ऑफ कैंपस यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया है। कैक्टस ने दिया फाइव एल पी ए का पैकेज। तो इनसे से आप देख के समझ सकते हो कि अगर आप अपनी क्लास के टॉप, अ, कुछ बच्चों में रहो तो आप आराम से 5 से 6 लाख पर एनम का पैकेज क्रैक कर सकते हो ऑन कैंपस, ठीक है। और ऑफ कैंपस तो आपके लिए पूरी दुनिया खुली हुई है, आप कितना भी पैकेज क्रैक ग्रैब कर सकते हो, ठीक है भाई। तो ये यहाँ पे हैवल्स भी आई, यहाँ पे 4 लैक्स पर एनम का पैकेज दिया इन्होंने, और बाकी सारी कंपनीज आई, ठीक है, 5 लैक्स, 5 लैक्स, 4 लैक्स। ज़्यादातर यहाँ पे मास रिक्रूटर्स देखने को मिल रहे होते हैं 5 लैक्स, 4 लैक्स का पैकेज देने वाले।
बट अगर आपकी स्किल्स अच्छी हैं तो आप थोड़ा अच्छा पैकेज भी यहाँ पे ग्रैब कर सकते हैं, ठीक है भाई। अगर मैं इस कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात बात करूँ तो देखो मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें दिखा देता हूँ इस कॉलेज के अंदर। ये जो आपके सामने अपने देख रहे हो वो इस कॉलेज की लाइब्रेरी है, ठीक है भाई। और मैं कुछ इमेजेस दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको लाइब्रेरी की। ये देखो लाइब्रेरी के अंदर ये कंप्यूटर सेंटर है, ठीक है। लाइब्रेरी के अंदर ही इंटीग्रेटेड है, ठीक है। ये भी आपकी लाइब्रेरी है। तो अब आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं इस कॉलेज का ऑडिटोरियम, जो कि बहुत ही वेल डेवलप्ड और वेल मेंटेन्ड लग रहा है, ठीक है भाई। और ये देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पे ऑडिटोरियम की इमेजेस। ये भाई आपके सामने आ गए हैं इस कॉलेज के क्लासरूम, ठीक है, जो कि एक टिपिकल इंजीनियरिंग कॉलेज के क्लासरूम की तरह ही है, ठीक है भाई। अगर भाई मैं इनके कॉलेज की स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ आपको दिखाऊँ तो सारी स्पोर्ट्स, इंडोर स्पोर्ट्स आपको देखने को मिल रहे होंगे। साथ में क्रिकेट ग्राउंड यहाँ पे कॉलेज के बीच में एक देखने को मिल रहा होता है। साथ में बास्केटबॉल, क्रिकेट ज़्यादातर यहाँ पे खेला जाता है, बाकी सारे गेम्स भी हैं, ठीक है, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, बैडमिंटन। तो स्पोर्ट्स में काफ़ी डिसेंट ये कॉलेज इसको कह सकते हैं, ठीक है भाई। तो जितना हमने इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर देखा उस, उसके हिसाब से कॉलेज को हम डिसेंट कह सकते हैं, ठीक है भाई, इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज। तो भाई अब I think मैंने आपको इस कॉलेज के बारे में सब कुछ बता दिया है, मैंने आपको प्लेसमेंट बता दी है, Fees बता दी है और इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज सब कुछ बता दिया है, ठीक है भाई। अगर अब भी आपके मन में कोई भी डाउट है, आपको नीचे गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है, आप उस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। हमारी टीम आपको खुद से कॉन्टैक्ट करेगी और ये सब बिल्कुल फ्री है, ठीक है भाई। और अगर आपको कुछ भी बात करनी हो आप गूगल फॉर्म फिल कर देना बिना किसी हेजिटेशन के, आपको फ्री में कांटेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। और स्कॉलरशिप्स भी कॉलेज में दी जाती हैं, अगर आपको उसके बारे में जानना है तो नीचे नंबर दिया गया है और गूगल फॉर्म का लिंक है, लिंक तो आप वहाँ पे कॉल कर सकते हो बिना किसी हेजिटेशन के, ठीक है भाई। और साथ में अगर आपको अप्लाई करना है कॉलेज के लिए तो नीचे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है जहाँ से आप कॉलेज के लिए अप्लाई कर सकते हो, उस कॉलेज का फॉर्म भर सकते हो, ठीक है भाई। तो फिर आप वीडियो को यहीं तक रखते हैं, यहाँ तक आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for watching.